वैष्णो देवी मंदिर जा रहे हैं तो ये बातें जरूर ध्यान रखें। नंबर वन, अगर आप एक दिन में दर्शन करके आना चाहते हैं तो आप अपना सामान रेलवे स्टेशन में बने लॉकर में रख सकते हैं और अपनी चढ़ाई पूरी करके सामान वापस ले सकते हैं। वैष्णो देवी की चढ़ाई के दौरान भी आपको अपना सामान रखने की सुविधा देने वाली काफी दुकानें मिल सकती हैं। आप अपना सामान उधर भी जमा करा सकते हैं। नंबर टू, अगर आप कटरा में धर्मशाला या अपने समाज का कोई भवन बुक कराने की सोच रहे हैं तो आपको ध्यान देने की जरूरत है। धर्मशाला या भवन में जब आप जाते हैं और किराया पूछते हैं तो वो लोग आपसे कहेंगे कि कोई किराया नहीं है, ये एक सेवा संस्थान है और आप अपने श्रद्धा से कुछ भी दे सकते हैं। लेकिन चेकआउट के समय वो लोग आपसे एक निश्चित अमाउंट मांगेंगे। अगर आप उससे कम देने का आग्रह करेंगे तो आपकी बहस भी हो सकती है। इसलिए सतर्क रहें और हो सके तो होटल ही बुक करें, क्योंकि कटरा में आपको धर्मशाला वाले चार्जेस में ही अच्छे होटल मिल जाएंगे। अपने होटल में एंट्री करते ही होटल का कार्ड मांग लें और लोकेशन सेव कर लें, क्योंकि जब आप मंदिर के दर्शन करके वापस आएंगे तो ये आपको बहुत काम आएगा। नंबर थ्री, यात्रा शुरू करने से पहले आपको एक यात्रा पर्ची बनवानी होगी, जो कि एक तरह का कार्ड है। इसके बिना आपकी यात्रा शुरू नहीं हो सकती और ये आपको ऑनलाइन रेलवे स्टेशन या कटरा बस स्टैंड पर आराम से मिल सकती है। नंबर फोर, यात्रा शुरू होती है कटरा से। यात्रा के दो मार्ग हैं, ताराकोट मार्ग और कटरा के बेस कैंप से बाणगंगा होकर जाने वाला मार्ग। हालांकि ताराकोट एक नया और सुंदर रास्ता है, लेकिन यह काफी लंबा है, जबकि बाणगंगा वाला रास्ता छोटा है। कटरा से चार किलोमीटर की दूरी पर अर्धकुंवारी पॉइंट है। यहाँ से दो रास्ते निकलते हैं, हिमकोटी और हाथीमत्था। हाथीमत्था के रास्ते पर अर्धकुंवारी गुफा है, जहां पर दर्शन के लिए लंबी लाइन होती है। यदि आपको दर्शन करने हैं तो ध्यान रखें कि यहाँ पर दर्शन करने में आठ से दस घंटे लग सकते हैं। अगर आपने घोड़े या पिट्ठू की सुविधा कटरा से नहीं ली है तो अर्धकुंवारी पर आपको घोड़े और पिट्ठू की सुविधा मिल जाएगी, जो हाथी मत्था के रास्ते आपको भवन तक पहुंचाएगी। इसके आगे आपको घोड़े की सुविधा हिमकोटी के रास्ते पर नहीं मिलेगी। Point number five, battery car की सुविधा भी अर्धकुंवारी पर ही है। ये सुविधा आपको तब ही मिलेगी जब मौसम अच्छा हो। यह बैटरी कार अर्धकुंवारी से भवन के बीच हिमकोटी वाले मार्ग पर चलती है और इसका किराया अर्धकुंवारी से भवन तक तीन सौ चौवन रुपए है और भवन से अर्धकुंवारी तक दो सौ छत्तीस रुपए है। बैटरी कार के टिकट आप काउंटर से भी ले सकते हैं, लेकिन लंबी लाइन देखकर आपका मन शायद बदल सकता है, इसलिए इसकी बुकिंग को ऑनलाइन ही करा लेना चाहिए। पॉइंट नंबर सिक्स, वैष्णो देवी में पवित्र आरती दिन में दो बार यानी कि सुबह और शाम होती है। मंदिर में आरती का समय निर्धारित है। आरती दो घंटे तक चलती है। आरती के दौरान भक्तों को दर्शन करने की अनुमति नहीं होती, इसीलिए आरती का टाइम पता करके ही जाएं, नहीं तो आपको दो घंटे से ज्यादा लाइन में इंतजार करना पड़ सकता है।
पॉइंट नंबर सेवन, शायद आप लोगों को ये पता होगा कि भैरवनाथ के मंदिर में दर्शन के बिना वैष्णो देवी के दर्शन अधूरे हैं, क्योंकि माँ वैष्णो देवी ने भैरव को ये वरदान दिया था और इसका रास्ता भी एकदम खड़ा और पथरीला है। आप दिन के समय में रोपवे से मात्र सौ रुपए में यहाँ पहुंच सकते हैं और वापस भी आ सकते हैं। एक और खास बात, अगर आपको रोपवे में बैठना है तो उसके लिए आपको दो बजे तक भवन पहुंचना होगा, क्योंकि रोपवे की सुविधा सिर्फ पांच बजे तक ही होती है। कई बार टिकट और लिफ्ट की लाइन में दो घंटे तक का भी समय लग जाता है। अगर आप चाहें तो भवन से भैरों के लिए घोड़े की सुविधा भी कर सकते हैं, जो आपको भैरों दर्शन करा के सीधा नीचे कटरा में उतार देते हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि पालकी, घोड़े या पिट्ठू वाले सभी लोग वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड के अंदर रजिस्टर्ड होते हैं, जिसके कारण वो आपसे ज्यादा रुपए नहीं मांग सकते। रेट चार्ट आपको वैष्णो देवी वेबसाइट पर या किसी जगह दीवार पर लिखे हुए दिख जाएंगे। पॉइंट नंबर एट, इस यात्रा में आप अपना हेलीकॉप्टर में सफर का सपना भी पूरा कर सकते हैं। मात्र अठारह सौ तीस रुपए पर पर्सन एक साइड का किराया है, जिसे आप w w w dot Maa Vaishno Devi dot O R G पर जाकर बुक करवा सकते हैं। अगर आप हेलीकॉप्टर से यात्रा कर रहे हैं तो ध्यान रखें कि हेलीकॉप्टर आपको सांझी छत तक छोड़ेगा। वहां से आगे भवन तीन किलोमीटर दूर है, जिसके लिए आपको पैदल, पिट्ठू या घोड़े से जाना पड़ेगा। भवन में जाने से पहले आपको लॉकर रूम में अपना सारा सामान, जैसे कि घड़ी, पर्स और यहाँ तक कि फोन भी जमा करवाना होगा। ध्यान रहे कि लॉकर रूम नंबर वन जो सबसे पहले आता है उसमें अपना सामान जमा करवा दे और लॉकर रूम टू के लिए आपको काफी सारी सीढ़ियां चढ़नी और उतरनी होंगी। अब कुछ और बातें जो आपकी परेशानी को कम कर सकती है। जब आप प्रसाद लेते हैं तो आपको साथ में नारियल भी मिलता है, लेकिन याद रखें कि नारियल के साथ वापसी में हवाई यात्रा करना अलाउड नहीं है, इसीलिए नारियल सोच समझ के ही लें। भवन पर दर्शन के बाद खाने के अच्छे रेस्टोरेंट हैं, जैसे कि सागर रत्ना, जहां का खाना काफी अच्छा और सस्ता है। यात्रा के मार्ग में आपको बहुत सारे बंदर मिलेंगे, तो आप हाथ में खाने पीने का सामान लेकर चलने से बचें। अगर आप रात को नौ बजे या उसके बाद वापस उतर रहे हैं तो आपको पिट्ठू या घोड़े नहीं मिलेंगे, तो आप टाइम से ही चढ़ाई शुरू करें। आखिरी बात, वैष्णो देवी यात्रा में कभी भी बारिश हो सकती है, तो अपना छाता और रेनकोट साथ रखें और भूस्खलन संभावित जगहों पर सेल्फी या फोटो बिल्कुल भी ना लें। हम आशा करते हैं कि आपकी यात्रा मंगलमय होगी। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमारे चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।